Reet के लिए काफी बातें आ रही हैं। निश्चित रूप से देखिए, एन सी टी का syllabus दो हज़ार ग्यारह की गाइडलाइन के मुताबिक पहले से पूर्व निर्धारित है, जिसके आधार पर Reet का आयोजन होता है। पाठ्यक्रम में चूंकि ये एन सी टी की दो हज़ार ग्यारह की गाइडलाइन से ही पाठ्यक्रम है, syllabus है, इसलिए उसमें किसी तरह की कोई तब्दीली नहीं है। आप सभी लोग जो Reet की तैयारी कर रहे हैं, जो बी एड एस टी सी किए हुए हैं, उनसे मैं आग्रह करना चाहूंगा कि ये समय आपके लिए बहुत उपयोगी साबित हो सकता है। अपने घरों में रह करके एक टाइम टेबल बना लें और उसके मुताबिक तैयारी करें, क्योंकि Reet की एग्जाम, फ़र्स्ट ग्रेड की एग्जाम होना आवश्यक है। सरकार पूर्व निर्धारित कार्यक्रम Reet दो सितंबर और सितंबर के माह में ही व्याख्याता की एग्जाम कराने के लिए जो पहले से पूर्व निर्धारित प्रस्तावित डेट्स हैं, उसमें अभी तक किसी प्रकार की तब्दीली करने का कोई निर्णय नहीं लिया है, क्योंकि जब हम Reet के आवेदन मांगेंगे तो लगभग तीन महीने का हमें समय चाहिए, जो आपकी तैयारी के लिए भी पर्याप्त होता है। तो अभी तीन मई के बाद में इस डेट को आगे पीछे करने की अगर कोई बात आवश्यकता महसूस होती है तो ही निर्णय करेंगे, वरना अभी तक जो निर्णय कर रखा है सरकार ने सितंबर के माह में Reet का और फ़र्स्ट ग्रेड का, उसको ही मान करके आप लोगों को घर में बैठ करके सरकार के दिशा निर्देशों की पालना करते हुए करना चाहिए। syllabus में कोई कंफ्यूजन नहीं है, Reet का पेपर में कोई कंफ्यूजन नहीं है, केवल उसके सिलेक्शन का आधार क्या होगा, सत्तर तीस का रेशियो होगा जो पहले से था, या उसका अलग से पेपर होगा, या कोई और मापदंड तय होगा, चेंज होगा। ये सब चीजें शिक्षक बनने के लिए है, न कि पात्रता परीक्षा के लिए। पात्रता परीक्षा में किसी तरह का कोई परिवर्तन नहीं है, इसलिए Reet की तैयारी आपको मन लगा करके अभी से घर में बैठ करके मैं समझता हूं करनी चाहिए, यही आपके लिए फायदे का। और इस समय का सदुपयोग आप लें। कुछ लोगों का ये भी है कि साहब हम कोचिंग करते थे, कोचिंग वालों को हमने फीस दे दी है, उसका क्या होगा, हम तैयारी कैसे कर पाएंगे। मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं, किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट को आपने कोर्स कराने की फीस दी है, निश्चित रूप से वो कोचिंग इंस्टीट्यूट आप ही के, हमारे ही समाज का हिस्सा है, वो समझते हैं।